अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अपना किचन। मेरा नाम है राहत। आज हम बनाएंगे masala bhindi। Masala bhindi बनाने के लिए हमें ingredients चाहिए 500 ग्राम्स भिंडी, 1 medium size प्याज, 1 medium size टमाटर, 1 टीस्पून कोतमीर, नमक अकॉर्डिंग टू taste, 1 पिंच हल्दी, हाफ टी स्पून garam masala powder, half teaspoon roasted धनिया powder, हाफ टी स्पून रोस्टेड ज़ीरा पाउडर, अदरक लहसुन, कोतमीर और हरी मिर्ची को पीसकर पेस्ट बना लेंगे। मैंने भिंडी को पहले ही वॉश कर लिया था, फिर इसे अच्छे से ड्राई करके भिंडी को एक एक इंच में कट कर लेंगे इस तरह से। अगर हम भिंडी वॉश करके बगैर ड्राई करे ही कट कर लेंगे तो भिंडी बहुत स्टिकी हो जाएगी। एक कढ़ाई लेंगे, फिर कट की हुई प्याज डालेंगे। हमें प्याज को खड़ा कट करना है, मतलब वर्टिकली। फिर प्याज को हल्का फ्राई होने देंगे। हमें प्याज का कच्चापन जाने तक ही प्याज को फ्राई करना है, ज़्यादा रेड होने नहीं देना है। जब आपको लगे प्याज का कच्चापन चला गया है, फिर इसमें कोतमीर, हरी मिर्ची, अदरक लहसुन का पीसा हुआ पेस्ट डालेंगे, अच्छे से मिला लेंगे। सारे पाउडर्ड मसाले डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। हम यहाँ लाल मिर्ची का यूज़ नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमने पहले ही हरी मिर्ची को पीस लिया था। इन सब मसालों को हल्का सा फ्राई कर लेंगे। फिर इसमें कट की हुई भिंडी डालेंगे। अच्छे से भिंडी को इन मसालों और प्याज के साथ मिक्स कर लेंगे। थोड़ी देर मीडियम फ्लेम पर फ्राई होने देंगे। जब भिंडी हल्की नरम हो जाए, कटे हुए टमाटर डालेंगे। जिस तरीके से मैंने टमाटर बारीक कट किए हैं उसी तरीके से कट करेंगे, इससे टमाटर गलने आसानी होगी। अच्छे से मिला लेंगे। भिंडी को थोड़ा चटपटा और फ्लेवरफुल बनाने के लिए हम इसमें 1 पिंच चाट masala powder ऐड करेंगे। अच्छे से मिला लेंगे। आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। आप भिंडी जिस हिसाब से ले रहे हैं उस हिसाब से स्पाइसीनेस और नमक की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर लीजिए। एक बार चेक करेंगे कि भिंडी गली है या नहीं। देखिए भिंडी अच्छे से गल गई है। अब फ्लेम ऑफ कर देंगे।
और कोतमीर से इसे गार्निश करेंगे। ये बहुत ही टेस्टी और हेल्दी और लाजवाब रेसिपी है। आप इसे लंच या टिफ़िन के लिए बनाकर बच्चों को दे सकते हैं। इस भिंडी को चावल, रोटी, चपाती किसी के भी साथ आप इंजॉय कर सकते हैं। आप ये डिश ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएँ ये रेसिपी आपको कैसी लगी। लीजिए तैयार है masala bhindi. ऐसे ही अच्छे अच्छे रेसिपीज़ देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। हमें अपने फीडबैक ज़रूर दें और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमें कमेंट और सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा।